नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आया हूं एक किसान के घर और उनका जो हार्वेस्टर को लेकर एक अनुभव है वो बहुत अच्छा है। कुछ अच्छे पल भी बीता है और कुछ बुरा पल भी है। वो दोनों पहलू आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं उनसे। मैं धीरज कुमार और आप देख रहे हैं India Motor Car और मेरे साथ है एक किसान भाई। मैं आपका स्वागत करता हूँ। नमस्कार, आपका नाम और आप किस गाँव से बताएंगे?
नमस्कार सर जी। मेरा नाम राकेश साहू है, मैं आरंग तहसील से ग्राम कुरुस से हूँ।
जी जी।
जी।
और आपका हार्वेस्टर को लेकर कैसा अनुभव है, कितने साल से आप हार्वेस्टर को यूज़ कर रहे हैं?
मैं लगभग 10-12 साल से हार्वेस्टर यूज़ कर रहा हूँ।
ठीक है
इससे पहले मैं ट्रैक्टर वाला हार्वेस्टर यूज़ करता था।
जी।
अभी पिछले डेढ़ साल से मैं सोनालिका का बड़ा गाड़ी यूज़ कर रहा हूँ, ट्रक इंजन।
कितना सीज़न आप निकाल चुके हैं इसमें?
इसमें मेरा चौथा सीजन था।
चौथा सीज़न है।
जी।
और आप ये भी बताइए, मार्केट में तो बहुत सारे हार्वेस्टर अवेलेबल हैं और एक से एक बढ़ के कंपनी अपना हर एक हार्वेस्टर लाइन को बोलती है कि हमारा हार्वेस्टर सबसे बेस्ट है, सबसे कम डीजल खपत करता है, मेंटेनेंस फ्री है, इंजन पावर भी अच्छा मिलेगा, कंफर्ट भी है।
जी। हम्म।
फिर आप इस सोनालिका को क्यों चुने आप?
कंपनी तो बहुत है सर, जितने पंजाब में जितने आदमी हैं उतने न कम नाम का आपको कंपनी का हार्वेस्टर मिल जाएगा।
जी।
सोनालिका कंपनी है और दूसरा जुगाड़ में चलते हैं वो लोग, जैसा आप ये इंटरनेशनल मार्केट में चलता है सोनालिका।
सही।
और दूसरे कंपनी आते हैं जैसे न्यू हॉलैंड हो गया, जॉन डियर है, करतार, विशाल। बट ये गाड़ी चुनने का कारण ये था कि इसमें जितने घिसाई वाले पार्ट्स हैं सारे स्टेनलेस स्टील हैं। हालांकि दूसरे कंपनी बोलते हैं कि स्टेनलेस स्टील है, बट वो पेंट होने के बाद कोई चीज़ पता नहीं चल पाता।
ये सिर्फ आपको बोला गया है कि आप देखे भी हैं इसमें?
नहीं, मैं पहले प्लांट विजिट किया, प्लांट विजिट में ये चीज़ देखा गया कि स्टेनलेस स्टील है।
प्लांट विजिट किया। हम्म,
इसके बाद ही मैं ये गाड़ी वहीं फाइनल कर दिया। ये तो आपको अभी सामने में ही दिख जाएगा, ये जो देखो स्टेनलेस स्टील है।
सही बात है। ये आप देख सकते हैं किसान भाइयों, अगर आप किसी भी हार्वेस्टर में जाएंगे ना तो इस पार्ट में आपको रस्टिंग या जंक लगा हुआ दिखेगा। और ये तीन सीजन चार सीजन चलाए आप, चौथा सीजन है, उसके बाद भी यहाँ पे चमक बनी हुई, इससे आप समझ सकते हैं।
चौथा सीजन नहीं है,
ये खड़ा हुआ अभी कटिंग करके कितना समय हो गया खड़ा हुआ?
इसको डेढ़ दो महीना हो गया।
दो डेढ़ दो महीना, हफ्ते भर में ना इसमें जंक लगना शुरू हो जाता है, लेकिन दो महीना हो चुका है, अभी भी ये एकदम साइन कर रहा है। ये स्टील का लगा हुआ है। पांच ऐसे जगह जो सोनालिका है अपने हार्वेस्टर में स्टील का यूज़ करता है, जिससे इसका जो रस्टिंग है, जहाँ जहाँ घिसावट ज़्यादा होती है वो जगह पे स्टील का इस्तेमाल करने से लाइफ बढ़ गई है और मेंटेनेंस भी फ्री होता है। इसके अलावा मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, आपके साथ इसमें अच्छा पल और बुरा पल दोनों बीता होगा, क्योंकि मशीनरी चीज़ है वो कभी ना कभी आपको परेशान जरूर करती है।
जी। जी।
तो आप किसानों को आप बताइए कि आपके साथ कैसा कैसा अनुभव रहा है इस हार्वेस्टर के साथ।
हाँ सर, अब मशीन लाइन में मेनली होता है क्या कि गाड़ी हमारा हार्वेस्टर जो सबसे ज़्यादा काम खींचता है दोपहर के टाइम, और एग्जैक्ट खाना खाने के टाइम में ज़्यादा काम चलता है इसका।
बिल्कुल।
जो दोपहर का टाइम होता है ग्यारह से तीन के बीच में, दिन भर का काम उसी में कवर करता है और अधिकतर टाइम गाड़ी उसी टाइम ख़राब होती है।
जी।
तो अच्छा, खाना खाने के टाइम ही ख़राब होता है तो ऐसा लगता है कई बार कि काश गाड़ी नहीं लेके दूसरा धंधा किया रहता है। लेकिन ऐसा हर दिन ऐसा नहीं होता, हफ्ते में एक आध दिन हो गया, लेकिन बाकी दिन जब गाड़ी चलती तो मन में खुशी भी होता है कि इतना अच्छा काम चल रहा है।
सही बात,
अगर दूसरा धंधा करते अपन पच्चीस छब्बीस लाख फंसा के तो अपन को डेली उस धंधे में जाके बैठना है, फैमिली के लिए आपको कभी टाइम नहीं मिलेगा।
सही बात।
बट ये धंधा ऐसा है कि साल में आपको सिर्फ दो महीना देना है, दो महीना में आप साल भर के लायक कमा के चुप बैठ जाओ, फिर आप बाकी दस महीना अपना अपने मन से काम करते रहो।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है। हार्वेस्टर आप खुद चलाते हैं?
हाँ, हार्वेस्टर मैं खुद चलाता भी हूँ और अब स्टाफ बुलाना स्टार्ट कर दिया, मैं नहीं चलाता।
अब नहीं चलाते, शुरुआती दौर में।
ऐसा खाना वाना खाने तक चला लेता हूँ, उसके बाद फिर स्टाफ ही चलाते हैं।
हम्म। इसमें क्या ऐसा अलग लगा आपको बाकी हार्वेस्टर से कि इसका चुनाव आपने किया है सोनालिका में?
मेनली तो वही है सर, स्टेनलेस स्टील जैसे आपका फीडर में है, कटर बार में, एलिवेटर, ये सब जितने घिसाई वाले जगह हैं जिसमें चद्दर जल्दी मतलब फट जाते हैं, वो सब में स्टेनलेस स्टील दिए हैं।
हम्म।
इसके फीडर के पट्टी जो है, अगर आप विशाल करते हैं दूसरी कंपनी में जाते हैं, अधिकतर कंपनी इसमें दो पट्टी देती है, तो इससे क्या पट्टी बैंड होता है, चैन टूट जाता है और माल फिर अच्छा से खींच नहीं पाता।
दूसरा क्या अच्छा लगा आपको? बिल्कुल। हम्म। सही है।
तो इसमें क्या कंपनी तीन पट्टी दी तो ये अपने हिसाब से एडजस्ट होकर चलता है।
सही है।
इसके अलावा इसका जो फीडर का लेंथ है वो बढ़ गया तो ऊपर से विजिबिलिटी भी अच्छी आती है।
सामने से एकदम दिखते रहता है।
हाँ दिखता है, क्लियर दिखता है।
ठीक है।
कटर पूरे नीचे तक जाता है, जैसे कई कंपनी का कटर पूरा नीचे नहीं बैठ पाता तो ज़्यादा सोया हुआ धान नहीं उठ पाता है, बट इसका कटर पूरा डाउन तक जाता है।
ठीक है।
अगर आप कटर बिना स्टैंड के नीचे रख दो तो ऐसा लगा भी लोगे जी।
अच्छा जी।
और इसके अलावा कटर लगाने में कोई दिक्कत नहीं, पहले हुक वाला सिस्टम देता था, अब ये पूरा पट्टी बार दे दिया तो इसमें तुरंत लग जाता है, समय नहीं लगता सर, मुश्किल से दो मिनट लगता है कटर बार लगाने में।
समय नहीं लगता। हम्म हम्म।
इसका सीट जो है फोरमैन के लिए, ड्राइवर जो है उसके लिए आरामदायक है कि वो दिन भर बारह घंटा आराम से काम कर सकता है। जितना उसके में स्ट्रेंथ सुबेरे रहेगा उतना ही शाम तक ही रहेगा, थकान रहेगा ही नहीं उसके में, पूरा बच जाता है सर।
अच्छा जी, थकान कम होती है तो आपका पीने वीने का खर्चा बच जाता है। <laughs>
इसके अलावा गाड़ी में कांस्टेंट में पाँच गियर का गियर बॉक्स है, एक रिवर्स, चार फॉरवर्ड और सिंगल लीवर के साथ दिया है। दूसरे कंपनी में क्या डबल लीवर देते तो एक पहले न्यूट्रल करो फिर दूसरा गियर लगाओ, ऐसा इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
सही है। ठीक है।
ब्रेक भी डबल लीवर के साथ दिया है तो टर्निंग रेडियस बहुत कम हो गया अब गाड़ी का।
डबल लीवर किया है। पहले सिंगल लीवर आता था इसमें।
हाँ, पहले सिंगल लीवर आता था तो टर्निंग में बहुत दिक्कत आता था, जैसे छोटे खेत है तो उसमें दिक्कत आता है।
जी।
और आप एक प्रश्न किए थे कि इसको ये कंपनी लेने का कारण क्या है। मेनली का अपन छत्तीसगढ़ से और अपने यहाँ खेत छोटे हैं और गीले खेत ही मिलते हैं, किसान को बहुत जल्दी रहता है, गाड़ी का वेट बहुत कम है तो गीले खेत में भी आसानी से हम लोग काट लेते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं आता।
सही बात। अच्छा जी। तो वेट इसका कम रखा है ना, कहीं ना कहीं इसका माल में जो मटेरियल है उसमें कमज़ोर किया होगा।
नहीं, कोई कमजोरी नहीं है सर, नहीं अभी तक तो कोई दिक्कत नहीं है।
ऐसा कभी दिक्कत नहीं आई आपको इसमें लेके? ठीक है।
अब वो छोटा मोटा टूट फूट तो, तो मशीनरी चीज़ है, कुछ ना कुछ तो होना है सर।
वो होना है।
जैसा बेल्ट है, बैरिंग है, तो आप कोई भी कंपनी लो, चाहे आप ट्रैक्टर भी लो या कुछ भी चीज़ लो जिसमें बैरिंग लगता है तो फूटेगा ही अगर घिसाई हो रहा है तो।
सही है। अभी तक इसमें कोई बड़ा खर्चा आपको देखने को मिला है?
बड़ा खर्चा नहीं हुआ है सर अभी तक।
अभी तक नहीं किया आपको?
ना,
कभी परेशान, एक हफ्ता खड़ा हो गया, पाँच दिन खड़ा हो गया, ऐसा कुछ हुआ है इसके साथ आपका?
अब ऐसा तो अभी तक नहीं हुआ। ऐसा दिन भर एक दिन बस खड़ा हुआ था, वो रिडक्शन प्रॉब्लम किया था, उसके बोल्ट टूट गए थे तब।
जी।
ऐसे उसके अलावा बेल्ट वेल्ट टूटता तो अगर सामान कस्टमर के पास रहे, गाड़ी मालिक अगर अपने साथ स्पेयर सामान लेके चले तो गाड़ी मुश्किल से एक घंटा खड़ा होगा, उससे ऊपर नहीं होता।
नहीं हो,
मेन गाड़ी खड़ा होता सीजन में, उसका कारण वही रहता है कि आदमी अपने पास सामान नहीं रखता।
नहीं रख पाएगा।
जी।
बात सही है। और अधिकतर मैंने किसान भाइयों को देखा है, जो सामान किसान भाई चाहे लाख रुपए का रखे चाहे पाँच लाख का सामान रखे, सामान वही टूटता है जो उसके पास नहीं होता है। तो ये समस्या किसान भाई के साथ रहती है। लेकिन आप अपने नज़दीकी में ये ज़रूर पता कर लीजिए कि आपको सामान हार्वेस्टर का जो है अवेलेबल हो पाएगा कि नहीं।
आपसे जैसे मैं पहले भी बात कर रहा था, आप बता रहे थे कि मैं पहले पंजाबी जो आते थे उनका गाड़ी चलवाता भी था हार्वेस्टर अपने क्षेत्र में, तो आपने बहुत सारा गाड़ी देखा होगा, उसकी अपेक्षा डीजल खपत या लॉकडाउन, इसका ब्रेकडाउन होना, तो वो कैसा रहा है इसके साथ में?
जी जी। ब्रेक डाउन में तो कोई दिक्कत नहीं है सर, अभी तो कोई ब्रेक डाउन नहीं है उतना लंबा। अब नॉर्मल जो आधा घंटा एक घंटा का है उतना तो होते ही रहता है, मशीन चीज़ है तो।
हम्म। जी।
कभी बेल्ट टूट गया और कुछ नहीं रहेगा तो कोई बैरिंग फूट गया, और स्टाफ भी थोड़ा आराम करने का बहाना मिल के लोग दस मिनट बैठ जाएंगे, ऐसा होते रहता है, ऐसा और कोई दिक्कत नहीं आया है।
जी। बैठ जाएंगे। बिल्कुल। मैं आपसे एक सवाल और जानना चाहता हूँ, आपका 10 से 15 साल का जो अनुभव है, आप बाकी किसानों को जो हार्वेस्टर लेने के लिए प्लान कर रहे हैं, एक बिजनेस के तरीके से जो मान रहे हैं, क्योंकि इसमें भी 26 लाख 27 लाख रुपए तक लगाना लागत लग रहा है, तो उनको आप क्या सलाह देना चाहते हैं कि उनको किस किस मापदंड से हार्वेस्टर को परखना चाहिए और कैसा टाइप का हार्वेस्टर उनको चुनाव करना चाहिए?
जी। जी। सर पहले तो उनका एरिया कौन सा बेल्ट है, अगर पूरे गीले एरिया हैं तो वहाँ तो फिर ये गाड़ी कोई काम के नहीं, उनको तो ट्रैक माउंटेन लेना पड़ेगा जो ट्रैक चैन वाली गाड़ी है।
जी।
अगर सूखा एरिया है तो बड़ी गाड़ी में जा सकते हैं, ट्रैक्टर वाली में जा सकते हैं। ट्रैक्टर वाली और इसमें दोनों में डिफरेंस ये है सर, ट्रैक्टर वाली का रेट भी अब बाईस तेईस लाख रुपए और इसका छब्बीस लाख है।
आराम से। सही है।
स्टाफ अगर आप लाने जाओ तो उसका भी उतना ही रेट है, पैंसठ सत्तर हज़ार रुपये ठेका में आएंगे, इसके भी आते हैं। डीजल खपत भी दोनों सेम है, लेकिन कटिंग उसमें कम होता है, उसमें सात आठ एकड़ होगा, इसमें चौदह एकड़ होता है।
सही है।
तो आदमी को मेरे हिसाब से बड़ी गाड़ी लेनी चाहिए, क्योंकि मैं छोटी गाड़ी चला चुका हूँ, सात साल से चलाया, खर्चा उतना ही होता था, कमाई उसमें कम था, इसमें भी खर्चा उतना ही है लेकिन कमाई ज़्यादा है।
बड़ी गाड़ी। जी। बिल्कुल।
और इंजन में भी डिफरेंस है सर, उसमें क्या पचपन एच पी का इंजन था, इसमें आज एक सौ दस एच पी का इंजन, एक सौ एक एच पी का अशोक लीलैंड है।
जी। 101 एच बिल्कुल। किसान भाइयों, मेरा इस किसान भाई से ये जानना था कि आखिरकार हार्वेस्टर पे जो है किस टाइप का मापदंड में देखना चाहिए और आपको भी चुनाव करना चाहिए। मैं सोनालिका को ही नहीं बोल रहा हूँ, आप जो भी हार्वेस्टर देख रहे हैं पहले उस सारी चीज़ को परखिए कि हार्वेस्टर में क्या बेहतर है और आपके लिए कौन सा यूज़फुल है। कंपनी तो अपनी गुणगान करेगी ही, चाहे आप कितना भी बोलो, बुराई कोई कंपनी नहीं बताता, हर कंपनी अपना गुणगान करता है, लेकिन हमें ये समझदारी होना चाहिए कि मेरे लिए कौन सा हार्वेस्टर बेहतर है। जैसे इस भाई ने, साहू भाई ने इस हार्वेस्टर को लेने के बाद ऐसी अभी कोई समस्या इनके पास नहीं आई है और काफ़ी लंबे समय से ये यूज़ करने के बाद भी इससे संतुष्ट हैं। सोनालिका का ये जो नोवो सीरीज है इनसे ये संतुष्ट है। आपसे मैं ये भी जानना चाहता हूँ, ये हार्वेस्टर अभी तक आपने कितना घंटा चला लिया है?
ये मैं अभी पाँच सौ साठ घंटा चला चुका हूँ।
जी।
जी। मैं ये गाड़ी को यहाँ से डायरेक्ट लेके एमपी जाते अपन लगातार दो दिन गाड़ी चलाते, लेकिन थकान थोड़ा सा भी नहीं रहता।
एमपी भी ले जा चुकी हैं आप?
हाँ, एमपी जाता है मेरा गाड़ी, परमानेंट हमारे एरिया है सिवनी पे, जहाँ हम धान और गेहूँ दोनों सीजन काटने जाते हैं।
जी। दोनों सीजन। मेरा किसान भाइयों से एक और सलाह रहेगा, आप बड़ी गाड़ी पे इसलिए भी जाइए क्योंकि ट्रैक्टर वाला गाड़ी पे ना रजिस्ट्रेशन नहीं होता किट का, आपको आरटीओ वाला दस हज़ार रुपये हर क्षेत्रीय वाइज, जैसे बॉर्डर में आप पहुंचेंगे, छत्तीसगढ़ एमपी का जो बॉर्डर है उसमें दस हज़ार से बीस हज़ार रुपये आपको चपत लगेगा जाने में भी और आने में भी।
जी। आरटीओ
लेकिन इस गाड़ी के साथ वो समस्या नहीं आती क्योंकि इसका कंप्लीट रजिस्ट्रेशन भी होता है।
कुछ और डिटेल है जैसे कि मैं कंप्लीट करना चाहूँ इस गाड़ी को लेकर जो मैं देख पा रहा हूँ। इसका आप फीडर जैक देखेंगे तो किसान भाइयों फीडर जैक भी आपको काफ़ी हेवी ड्यूटी देखने को मिलेगा, काफ़ी मजबूत सा आपको इसमें फीडर दिया गया है। ऊपर अगर आप आते हैं तो फीडर का जो लंबाई है वो काफ़ी बड़ा है और साथ ही यहाँ पे अगर फीडर चौक भी हो जाता है तो उसके लिए सिर्फ सिर्फ दो नट आप खोलेंगे तो इसका कैप निकल जाता है और इजीली आप मेंटेन कर सकते हैं। बाकी हार्वेस्टर में इसका ढक्कन जो है वो छोटा होता है और इसको खोलने में बहुत दिक्कत होता है, समय ज़्यादा जाता है। तीसरा है मुझे जो इसमें अच्छा लगा, अभी तक जितने पंजाब से आपने गाड़ी देखा होगा ना तो उन लोग क्या करते हैं, इस, इस हार्वेस्टर के साथ एक गेहूं जाली मिलता है, उस गेहूं जाली को उन लोग एक एंगल यहाँ पे बनाते हैं सामने जिसमें वो रखते हैं और उसके ऊपर अपनी बाइक लेके वो निकलते हैं। लेकिन इसमें एक सिंगल होल दिया है, छोटा सा काम है लेकिन बहुत यूज का काम है। यहाँ आप ये होल देख सकते हैं, एक होल यहाँ, दूसरा पिन यहाँ आप लगाएंगे तो इसका जो गेहूं जाली है वो फिट हो जाएगा, आपको कोई खर्चा नहीं करना पड़ेगा।
गेहूं जाली डायरेक्ट
आठ से दस हज़ार रुपये तो कंपनी इस अपना दिमाग लगा के वहीं आपका बचा दिया है। उसके पीछे अगर मैं आपको लेकर आऊँ तो इसका जो ब्रेक यूज़ किया गया है ना वो डिस्क ब्रेक आपको लगा हुआ इसमें देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये डिस्क ब्रेक आप देख सकते हैं, इसका जो ब्रेक है वो डिस्क ब्रेक है जिसकी लाइफ जो होती है ना पाँच से दस गुना ज़्यादा होता है ड्रम ब्रेक की अपेक्षा पे, और इसका मेंटेनेंस भी काफ़ी कम माना जाता है। कुछ बड़े बदलाव इसमें किए गए हैं, जैसे कि आपको फ्रंट में इसमें प्रोजेक्टर लाइट देखने को मिल जाता है, इसकी विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है। बड़ा गाड़ी है, यकीन मानिए दिन और रात चलाने का है, क्योंकि ये एक से डेढ़ महीने का सीजन होता है। बिल्कुल भाई
गेहूं में अपनी गाड़ी मुश्किल से चार घंटा खड़ी होगी।
जी।
अपन दोपहर के टाइम में दस बजे मतलब सुबेरे खड़ी होगी, जो तीन बजे तक खड़ी रहेगी दिन में।
इस लाइट से आपको फायदा मिलता है, अच्छी विजिबिलिटी मिल जाती है।
जी, विजिबिलिटी अच्छी है सर।
ठीक है,
इसके अलावा फसल के लिए और ऊपर में लाइट दे के रखे हैं, चार लाइट।
बिल्कुल। आप मुझे सीट में भी बैठ के बताइए, आप चढ़िए ऊपर और वहाँ का कंफर्ट किस किस लेवल में आपको मिल रहा है वो आप मुझे बताइए।
और दूसरे जी, ये तो इसमें आर्म रेस्ट दिया सर, जैसे कार में देते हैं वैसा आपको आर्म रेस्ट मिलेगा।
जी।
सीट बेल्ट भी इसमें दे के रखा है कंपनी, अभी तक कोई कंपनी सीट बेल्ट नहीं देती है।
ठीक है जी, ठीक है,
टिल्ट स्टीयरिंग, जैसा आप कार का स्टीयरिंग एडजस्ट करते हैं, इसको आप अपने हाइट के हिसाब से आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं।
एडजस्ट करते हैं जी, ठीक है,
आ, रात के लिए अपर डिपर दूसरी कंपनी में साइड में बटन दिया रहता है, इसमें आप यहीं से ही खेल सकते हैं अपर डिपर।
ठीक है,
म्यूजिक सिस्टम वगैरह कंपनी इनबिल्ट देती है, हर चीज़ इनबिल्ट दी है।
ठीक है। और दूसरा, जैसे मैंने कुछ हार्वेस्टर में देखा है, अगर मैं आपको पास से दिखाऊं तो आपका जो ये टंकी खाली करने का जो लीवर होता है वो ऐसा बाहर दे देता है।
जी।
आपके ये गाड़ी में वहां पे लगा हुआ है,
नहीं, आपको जहाँ सीट में बैठे हैं आपको हर चीज़ वहाँ से आपको एडजस्ट कर सकते हैं।
वहां पे कंट्रोल करने के लिए मिल रहा है।
पीछे देखने के लिए आपको बैक मिरर मिला है, राइट साइड में अलग साइड मिरर अलग दिए हैं।
जी जी।
जैसा आप चलाते हो तो पीछे देखने में कोई दिक्कत अभी तक तो नहीं आई है।
तो साहू भाई ये तो हो गया आपकी इस हार्वेस्टर की खूबियां।
जी।
अब आप मुझे बताइए कि कंपनी को क्या फीडबैक देना चाहते हैं और इसकी कमियां क्या हैं जो आप अभी तक इसमें दिक्कत का सामना करना पड़ा है आपको।
अभी तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आया सर। अब छोटे छोटे फॉल्ट रहते हैं उसको तो अपन कुछ बोल नहीं सकते।
जी, कुछ फीडबैक देना चाहते हैं आप?
जैसे जैसे बैरिंग टूट गया, बैरिंग के लिए मैं कंपनी को क्या बोलूँ, या बेल्ट टूट गया, अब बेल्ट क्या ड्राइवर के लापरवाही के कारण टूटता है।
बोल, सही बात है। जी।
अगर इसके अलावा मैं कंपनी को बोलूँ तो कई ड्राइवर ऐसे हैं जो एक बेल्ट पाँच सीजन चला देते हैं, कई ड्राइवर ऐसे हैं जो एक सीजन में पाँच बेल्ट खा देते हैं।
जी, सही बात है।
तो इसके लिए अपन कंपनी को कुछ बोल नहीं सकते।
डीजल खपत क्या निकल के आ रहा है इसका?
सात लीटर ज़्यादा से ज़्यादा जी घंटे पे।
सात लीटर घंटे के हिसाब से। बिल्कुल। और
दूसरे कंबाइन जैसे अपन चला रहे थे, साथ में अपन चल रहे थे दो तीन कंपनी के साथ, अपने फ्रेंड लोग के पास और दूसरी गाड़ी है, सब साथ में चल रहे थे।
जी,
जितना स्पीड अपन खेत में चलाते उतना स्पीड उन लोग की गाड़ी पे नहीं है, स्पीड ज़्यादा है, कटिंग मतलब माल जल्दी खींचता ही है।
स्पीड इसमें ज़्यादा है। तो मुझे बताइए, ये जैसे स्पीड दौड़ेगा तो मैं वही पूछना चाह रहा था कि जितना स्पीड दौड़ता है उतना माल ज़्यादा खाता है, तो माल ज़्यादा खाएगा तो यहाँ जाम नहीं होगा?
हाँ नहीं, वही पट्टी तीन दे दिया फीडर में, जैसे विशाल गाड़ी पे दो पट्टी दिया है, बाजू गांव का ही फ्रेंड है वो, विशाल गाड़ी लेके चलता है, उसका गाड़ी रोड में ज़्यादा स्पीड भागता है लेकिन खेत में नहीं भागता, अपना खेत में स्पीड भागता है।
पट्टी तीन दिया वो, इसका फ़ायदा इसमें मिल रहा है। जी। अच्छा, खेत में नहीं भागता <laughs> आपका खेत में स्पीड है।
और मेन गाड़ी खेत में चलाने के लिए
जी। इसका जो किसान भाइयों अंदर का एरिया है वो इक्यावन इंच का दिया हुआ है, जो छियालीस इंच भी आता है। और इसमें इक्यावन इंच होने से क्या है, मटेरियल का जाना जाने की जो जगह है ना वो ज़्यादा मिल जाती है। जैसे भाई ने बताया कि पांच जगह पे इसमें स्टील यूज़ किया गया है। पहला फीडर, दूसरा गाइड ड्रम में अंदर आपको स्टील देखने को मिलेगा, तीसरा जो इसका एलिवेटर है वहाँ देखने को मिलेगा, चौथा आपको मिल जाता है इसके टंकी पे। तो ऐसे जगह पे इसमें और कटर बार पांचवा, तो ऐसे जगह पे जहाँ पे घिसाव ज़्यादा होते हैं वहाँ पे पूरा स्टील का उपयोग किया गया है।
कटर बार।
तो ये तो रहा सोनालिका का हार्वेस्टर। और इसका अब बात आता है प्राइसिंग को लेकर कि आपने इसे कितने में परचेस किया था हार्वेस्टर को?
सर इसको मैं दो साल पहले साढ़े पच्चीस लाख में परचेज़ किया था।
दो साल पहले आपने लिया था साढ़े पच्चीस में।
जी
अभी तो कितना क्या स्थिति है आपका, लोन वोन चुका पा रहे हैं कि बहुत दिक्कत हो रहा है इसमें?
हाँ, सब सही चल रहा है सर, अभी तक कोई दिक्कत नहीं आया है।
कोई दिक्कत? ठीक है। कुछ छोटा सा फीडबैक मैं अगर सोनालिका वाले को देना चाहूँ तो बाकी कंपनी में जैसे मैंने देखा है कि उन्होंने एक पानी के लिए भैया ने जो है जुगाड़ बना के रखा हुआ है, ये अगर कंपनी से ही लगा के दे दे, टूट गया वो,
कंपनी दिया था सर, नहीं है, इसको अपन निकाल के उसको ऊपर एडजस्ट कर दिए हैं,
तो इसमें दिक्कत होता है कुछ?
नहीं कोई दिक्कत नहीं। इसमें क्या छोटा कैंपर था पाँच लीटर का, अपन बीस लीटर का कैंपर लगा के रखे हैं।
अच्छा, तो ये एक कंपनी को सोचना भी चाहिए कि थोड़ा सा इसमें बदलाव कर दे और वो ऑप्शन दे सकती है कंपनी। और इसके अलावा जो इसका हाइट है, हालांकि वो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि हाइट जितना ज़्यादा होगा हार्वेस्टर को कहीं से निकलने में उतना बाधा होगा। अगर मैं अपने हाइट से अकॉर्डिंग करूं तो मेरा सिर जो है ना वो ऊपर हुड में अड़ जाता है, तो मुझे झुक के बैठना पड़ेगा, लेकिन बैठने के बाद मुझे पूरा कंफर्ट है। ऐसा कुछ ये कंपनी को मैं क्लेम नहीं करना चाहता। और इसमें किसान भाइयों जो स्टा वाकर लगा हुआ है वो पाँच चैनल स्टा वाकर लगा है और वो सिंगल पीस लगा हुआ है। बाकी हार्वेस्टर में उसे ज्वाइंट में लगाया जाता है, ये सिंगल पीस है। डबल जाली मिल जाती है। अभी बहुत से कंपनी जो है डबल जाली, सीप की जो जाली होती है, नीचे भी सीप जाली है ऊपर भी सीप जाली है, जिसकी वजह से धान का जो सफाई आता है ना वो काफ़ी बेहतर निकल के आता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप भी आपका अपना अनुभव आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो मुझे नीचे नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। मैं आपके घर भी आऊँगा और आपका भी अनुभव आपके बाकी सब किसान दोस्तों यारों के साथ मैं शेयर करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद साहू भाई आपका, काफ़ी अच्छे अपने अनुभव शेयर किया किसान भाइयों के लिए, ये उम्मीद करता हूँ बहुत काम आने वाला है।
Thank you sir.
फिर मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।